आज मैंने आप सबके लिए एक ऐसी शॉप ढूंढ निकाली है जहां पर Daraz की चीज़ें Daraz से भी ज़्यादा सस्ती मिलती हैं। Households, house items, kitchen gadgets और घर की ज़रूरत का हर सामान आपको यहाँ पर 60 रुपीज़ से लेके 200 के दरमियान मिल जाएगा। जब हम Daraz से कोई चीज़ मंगवाते हैं, एक तो हमें डिलीवरी चार्जेस जो हैं वो भी देने पड़ते हैं। उसके अलावा अब जो है वो 90 रुपीज़ का जो है वो हमसे अलग से टैक्स भी जो है वो लेते हैं। लेकिन इस शॉप में ऐसा कुछ नहीं है, हर चीज़ जो है बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो आपने इसके बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि आज की वीडियो आप सबके लिए जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक बात बल्कि एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप वीडियो जो है वो पूरी देखा करें, फिर ना बाद में आप लोग कमेंट्स में आकर जो है वो लोकेशन के बारे में पूछते हैं कि ये शॉप कहाँ है। मैं वीडियो स्टार्ट करते ही जो है सबसे पहले जो है वो शॉप की जो है वो लोकेशन बता देती हूँ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। तो जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ वैरायटी स्टोर पर, जो कि बहरिया टाउन कराची में जो है वो मौजूद है। और ये किसी भी $1 शॉप से जो है वो कम नहीं है। मींस के यहाँ पर जो है $1 शॉप से भी कम कीमत में जो है वो हमें चीज़ें जो हैं वो मिल रही हैं। इसके साथ साथ इन्होंने जो है वो ऑनलाइन भी जो है वो सहूलत जो है वो रखी हुई है कि अगर आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर पसंद आती है तो आप इनसे जो है वो ऑनलाइन भी जो है वो मंगवा सकते हैं। तो इंटर होते ही मुझे कुछ बॉक्सेस नज़र आए, मैंने कहा पहले मैं इनको एक्सप्लोर करती हूँ। ये था 60 रुपीज़ का, जो हम शूज़ में रख सकते हैं, कन्फी रहते हैं इसके साथ शूज़ काफ़ी। और एक ये था, ये हैंडल के साथ था और ये भी 60 रुपीज़ का था। और यहाँ पर एक और चीज़ मैंने देखी थी बच्चों की, जिसमें स्पून के साथ जो है आप उनको जो है वो सेरेलेक या कोई भी जो है फूड जो है वो उनको आप दे सकते हैं। ये भी 60 रुपीज़ का था। इसके अलावा ये था जैसे हम लोग टॉवल होता है ये हमारे हेयर के लिए सॉक करने के लिए, ड्राई करने के लिए, तो ये 150 रुपीज़ का था। इसी तरह से यहाँ पर ये भी नज़र आ रहा था मुझे, ये 70 रुपीज़ का था और ये काफ़ी अच्छा मुझे वाइपर लग रहा था, आप मिरर वगैरह से क्लीन कर सकते हो। इसी तरह से ये जो था ये 70 रुपीज़ का था। और इन बॉक्सेस में जो है वो सारी जो चीज़ें थी वो छोटी छोटी चीज़ें रखी हुई थी जो 20 रुपीज़ से लेके जो है वो 70 रुपीज़ तक थी। और अलग अलग बॉक्सेस में जो है वो आप देख सकते हैं अलग अलग जो है वो चीज़ें जो है वो नज़र आ रही हैं।
अच्छा, यहाँ पर जो है कुछ वाटर बॉटल्स थी। मैंने कहा दूसरी चीज़ें दिखाने से पहले मैं पहले आपको ये दिखा देती हूँ। ये क्वालिटी वाइज जो है वो काफ़ी अच्छी वाटर बॉटल्स जो है वो मुझे नज़र आ रही थी। कुछ ना इनका जो था वो टॉय सेक्शन भी था, थोड़ा जो है मुझे थोड़ा लिटिल बिट जो है वो एक्सपेंसिव जो है वो लग रहा था, लेकिन बाकी चीज़ें ओवरऑल जो थी वो इनकी जो है वो बहुत ज़्यादा सस्ती थी, जो अभी मैं आपको जो है वो आगे दिखाऊंगी। अच्छा, यहाँ पर मुझे एक बॉडी स्क्रबर जो है नज़र आया था जो बहुत अच्छी क्वालिटी का था और ये 230 रुपीज़ का था। इसमें जो है आप इसको वैसे भी यूज़ कर सकते हो और सोप भी इसमें डाल के जो है वो आप जो है वो यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा ये इस तरह की 3D lights भी जो है मुझे नज़र आ रही थी जो 60 रुपीज़ की ईच थी। और इस तरह के यहाँ पर जो है वॉशरूम जो है वो शूज़ भी मौजूद थे जो 120 रुपीज़ के थे। इसके अलावा यहाँ पर जो है ये सोप जो है वो पेपर भी मौजूद था और ये जो है आजकल तो बहुत ज़रूरी है ख़ास तौर पे बच्चों को देने के लिए, स्कूल की गोइंग बच्चों के लिए, क्योंकि अक्सर वॉशरूम में आप जाते हैं तो सोप वगैरह नहीं होता, तो ये जो है आप बच्चों को जो है वो लाज़मी जो है अपने साथ दिया करें। तो इन सब छोटी छोटी चीज़ों की जो प्राइस थी ना वो 50 रुपीज़ से ले के जो है वो 160 के दरमियान थी। आपको प्राइस जो है वो नज़र आ भी रहे होंगे और कुछ के जो है वो मैं आपको बता भी रही हूँ। ये सब जो है वो छोटी छोटी चीज़ें हैं। ये छोटा सा एक चॉपर ही होता है ना, ये कहते हैं, ये 130 रुपीज़ का था। और ये जो थे इस तरह के जो ब्रशेस होते हैं जिससे हम जो है वो अपना चूल्हा या माइक्रोवेव जो है वो क्लीन कर सकते हैं, ये 150 रुपीज़ का था। और इस तरह की जो है वो छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो आपको जो है वो नज़र आ रही हैं। सबके जो है वो अलग अलग प्राइस थे और बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में जो है मुझे तो बहुत रीज़नेबल प्राइसेस में चीज़ें मिली। कुछ यहाँ पर जो है वो जो टॉय सेक्शन था वो लिटिल बिट जो है वो थोड़ा एक्सपेंसिव था, मींस के 1000 से भी ज़्यादा थोड़ी चीज़ें थी, लेकिन वो उन्होंने अलग से जो है वो काउंटर जो है वो बनाया हुआ था बच्चों के लिए। तो काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें जो है यहाँ पर जो है बच्चों के टॉयज़ की जो है वो मौजूद थी। आपको प्राइसेस जो है वो नज़र आ रहे हैं। और जी यहाँ पर मुझे नज़र आई एक यूनिक सी चीज़ जो मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है वो देखी थी। और ये देखें कितनी अच्छी तरह से मेरे हेयर रिमूवर भी हो गए थे। जी हाँ, ये है एप्लेटर और ये मुझे मिला था 250 रुपीज़ का। और ये मैंने जो है वो फ़र्स्ट टाइम जो है वो देखा और मैंने इसका जब डेमो लिया तो ये मुझे काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लगा, तो ये मैंने ले लिया था। और यहाँ पर मुझे एक यूनिक सा जो है वो छोटा सा जो है वो चॉपर भी जो है वो नज़र आ रहा था और ये बड़े काम की मुझे चीज़ नज़र आ रही थी, क्योंकि अक्सर जो है वो लाइट्स हमारे घर में जो है वो नहीं होती, तो हम इसमें अपना अनियन या अदरक लहसुन जो भी होता है उसको आराम से जो है वो चॉप कर सकते हैं। ये रोप जो थी वो 250 रुपीज़ की थी और क्योंकि इसकी क्वालिटी जो है वो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। यहाँ पर छोटे छोटे से बच्चों के जो है वो टॉयज़ थे, लेकिन ये वाला जो सेक्शन था वो थोड़ा मुझे रीज़नेबल जो है वो लग रहा था, क्योंकि यहाँ पर 100 रुपीज़ के भी कुछ टॉयज़ जो है वो मुझे नज़र आ रहे थे। इसके अलावा ये एक एक्सरसाइज मशीन थी, मशीन तो नहीं, एक एक्सरसाइज जैसे हाथों की होती है उस तरह का कुछ डिवाइस टाइप की थी जो कि 200 की थी। और ये जो है वो हमारे थ्रेडिंग के लिए जो है कुछ रोप टाइप का जो है वो बना हुआ था और ये 400 रुपीज़ का था, क्योंकि ये क्वालिटी वाइज जो है वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। इसके अलावा इनके पास गिफ्ट पैक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छे अच्छे इनके पास जो हैं वो इस तरह के ज्वेलरी बॉक्सेस जो है वो अलग अलग शेप में जो है वो मौजूद थे। और ये देखें, ये सबसे काम की जो चीज़ थी, अगर आपको पंखा साफ़ करना हो तो आप आराम से कर सकते हो, घर में अगर जाले हों तो उससे आप आराम से क्लीन कर सकते हो। और ये आराम से मूव भी हो रहा था और छोटा बड़ा भी हो रहा था, लेकिन इसके प्राइस जो थे वो थोड़े ज़्यादा थे। मुझे ये 600 का जो है वो मिला था। और इसके अलावा इनके पास जो है अच्छी क्वालिटी की जो है वो इस तरह के कुछ मैट्स वगैरह भी जो थे मौजूद थे और काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में थे। इसके अलावा इनके पास जो है वो 3D pen थी, पेन था कुछ इस तरह का, पेंटिंग वगैरह का था, जो हाजरा को जो है वो पसंद आ रहा था। इस तरह की ये अच्छा बना हुआ था गिफ्ट, अगर आप किसी को देना चाहें तो ये देने के लिए जो है वो बहुत अच्छा है। इसके अलावा इनके पास ये शू रैक भी था और जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का था और इसके जो प्राइस थे वो 1500 रुपीज़ थे। और काफ़ी सारी अलग अलग वैरायटी इनके पास शू रैक की थी, बड़े भी थे छोटे भी थे और कलर भी जो थे ना इनके पास दो थे, एक ब्लैक में भी था और एक शायद ग्रे में था। और इस तरह की इनके पास जो है वो स्पून्स वगैरह का जो है वो एक सेट था, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का था। और इसके प्राइस क्या थे, इसके प्राइस जो है शायद 1500 थे। मुझे जो है कुछ अभी इसके प्राइस जो है वो याद नहीं आ रहे, लेकिन इतने ही थे। इसी तरह से ये भी वैसा ही एक मॉप था, ये तो आजकल जो है कुछ ज़्यादा ही जो है वो इन है। इसके अलावा यहाँ पर फ्रिज cover भी थे, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के जो होते हैं प्लास्टिक के बने हुए, और माइक्रोवेव के जैसे कवर्स होते हैं वो भी इनके पास जो थे वो काफ़ी सारे थे। तो मुझे तो एक माइक्रोवेव का cover चाहिए था तो वो मैंने ले लिया था और वो 200 रुपीज़ का जो है ये वाला जो है मुझे माइक्रोवेव जो है का cover जो है वो मिला था, क्योंकि ये अच्छा होता है, डस्ट वगैरह जो है वो आपकी चीज़ों पे नहीं आती है, तो ये मैंने जो है वो ले लिया था। अच्छा, इनके पास ना ये मार्बल स्टिकर्स जो थे वो बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के मौजूद थे।
मैं अभी जो है वो $1 शॉप पर भी उस दिन गई थी, लेकिन वहाँ पर इतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं थे, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छी क्वालिटी के थे और ये कम प्राइस में भी दे रहे थे, 300 मीटर था पर, तो ये थोड़ा सस्ता दे रहे थे। और ये पता नहीं क्या था, ये हाजरा को पता था, ये भी 300 रुपीज़ का कोई टॉय था। इसके अलावा ये बहुत अच्छे टूल्स थे आपके एयर क्लीनिंग के लिए, काफ़ी अच्छे ये टूल्स थे और ये 200 रुपीज़ के थे, तो फिर ये मैंने ले लिए थे। इसी तरह से मुझे ये अपनी एक किट जो है वो पसंद आई थी, तो मैंने ये ले ली क्योंकि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जो है वो मुझे लग रही थी और काफ़ी सारे इसमें जो है वो ब्रशेस भी थे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो please like and subscribe to my channel. मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।